नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप। मैं पूजा लेकर आई हूं आज एक ऐसी बात जो कांग्रेस पार्टी के चश्मो चिराग, गांधी परिवार के युवराज, जिसके सर से छिन चुका है सांसदी का ताज, rahul gandhi है जिसका नाम, उसे मेरी बात चुभेगी। कहते हैं सच कड़वा होता है, सच के पंख नहीं होते जो उड़ जाए, और जीत हमेशा सच यानी कि सच्चाई की होती है। तो आज कुछ ऐसी ही सच्चाई की बात करेंगे जिसे rahul gandhi ने झूठ का पुलिंदा बनाकर जमकर ढिंडोरा पीटा, जमकर माहौल बनाया और नतीजा ये रहा कि उनके खिलाफ एक दो नहीं पर कई केस दर्ज हो चुके हैं। तो आज पांच बड़े मुद्दे जिस पर rahul gandhi कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं, जिस पर बड़ा खुलासा करेंगे। पांच बड़े मुद्दे जो rahul gandhi को इन दिनों बड़े चुभ रहे हैं और इन पांच मुद्दों की वजह से ही rahul gandhi अब ऐसे फंसे हैं जिससे उनका बाहर आना बड़ा मुश्किल हो गया है। तो चलिए एक एक कर आपको वो मुद्दा बताते हैं जो rahul gandhi के लिए काल बन चुका है और ये बात rahul gandhi को बड़ा चुभेगी। rahul gandhi की राजनीतिक गंभीरता हमेशा से सवालों के घेरे में रही है और यही वजह है कि rahul gandhi अपनी राजनीतिक बयानबाजियों के लिए जितने फेमस है उतने ही जनाब अपनी विदेश यात्राओं के लिए भी जाने जाते हैं। rahul gandhi ने भारत का दुष्प्रचार करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ा है। सच ये है कि rahul gandhi विदेश जाते ही हैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए ताकि वो हमारे देश के खिलाफ जहर उगल सके, लोकतंत्र खतरे में है का रोना रो सके। और इसीलिए भारत जोड़ो यात्रा की अपार विफलता के बाद rahul gandhi विदेश यात्रा पर निकल गए थे। विदेश में जाकर उन्होंने दावा किया कि भारत में लोकतंत्र खतरे में है, यहाँ की मीडिया, यहाँ की न्याय व्यवस्था, यहाँ का संस्थान सब कुछ मोदी सरकार के पॉकेट में है। हमारे देश में विपक्ष के पास कोई आवाज नहीं है, उनकी निगरानी की जाती है। ना जाने क्या क्या अनाप शनाप बयानबाजी की थी, पर अब ये बयानबाजी rahul gandhi को महंगा पड़ने वाला है। कैम्ब्रिज में भाषण पर देशद्रोह का केस। जी हां, rahul gandhi को अब वकील रविंद्र गुप्ता की बात बड़ा चुभ रही होगी, क्योंकि 28 फरवरी को कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में rahul gandhi के दिए भाषण को लेकर दिल्ली के वकील रविंद्र गुप्ता ने केस दर्ज करा दिया है। ये केस दिल्ली की तीस हजारी पुलिस पोस्ट में दर्ज किया गया। वकील रविंद्र गुप्ता का आरोप है कि rahul gandhi ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में लोकसभा चुनाव से पहले चुनी हुई सरकार के बारे में नेगेटिव बातें की हैं। विदेशी नागरिकों और भारत के नागरिकों के बीच में दुश्मनी पैदा करने की rahul gandhi ने कोशिश की है। मतलब अब rahul gandhi कानूनी लड़ाई में ऐसे फंसे हैं कि अब बात देशद्रोह तक आ पहुंची है, क्योंकि rahul gandhi के खिलाफ लिखी गई एफआईआर राजद्रोह की धाराओं में दर्ज किया गया है। तो भारत के खिलाफ चुभते आरोप ही अब rahul gandhi को चुभ रहे हैं। वैसे चुभना भी चाहिए, क्योंकि भारत के खिलाफ जहर उगलने वालों को बख्शा नहीं जाना चाहिए। अब देखिए वो कौन सी है दूसरी कानूनी लड़ाई जो rahul gandhi के लिए मुसीबत बन चुकी है। सावरकर के पोते ने कोर्ट में घसीटा, मैं सावरकर थोड़ी हूं, मैं गांधी हूं, माफी नहीं मांगूंगा। क्यों? कुछ ऐसा ही कहते हैं ना rahul gandhi। बार बार rahul gandhi veersavarkar का अपमान करते हैं। विनायक दामोदर सावरकर के लिए rahul gandhi के मन में कितनी घृणा और निरादर है, ये किसी से अब नहीं छिपा है। लेकिन अब सावरकर पर लगातार अपशब्द कहना शीघ्र ही rahul gandhi को भारी पड़ने वाला है, क्योंकि वीर सावरकर के पोते सात्यकी सावरकर की बात rahul gandhi को चुभ रही है, क्योंकि उन्होंने एक्शन की मांग कर दी है। सावरकर के पोते सात्यकी सावरकर ने rahul gandhi पर मानहानि का केस दर्ज कराया है। सात्यकी सावरकर का आरोप है कि rahul gandhi ने झूठे आरोप लगाकर सावरकर का अपमान किया, उनकी छवि को खराब करने की कोशिश की गई। इसकी जानकारी उन्होंने Twitter पर ट्वीट करके भी दी है। साथ ही rahul gandhi का वो बयान भी उन्होंने शेयर किया है जिसके खिलाफ उन्होंने एक्शन की मांग की है। तो अब सावरकर का अपमान rahul gandhi के लिए महंगा पड़ने वाला है। कोर्ट कचहरी के चक्कर से rahul gandhi बच नहीं पाएंगे। सावरकर के अपमान पर rahul gandhi के सहयोगी पार्टियां भी अब rahul gandhi से किनारा करते नजर आ रही हैं। स्थिति इतनी बुरी हो चुकी है कि उद्धव सेना और उनके प्रमुख प्रवक्ता संजय राउत तक rahul gandhi का समर्थन करने को बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो चलिए अब rahul gandhi की तीसरी मुसीबत के बारे में बताते हैं, जो rahul gandhi को ऐसी चुभेगी कि वो राहत पाने के चक्कर में अलग-अलग कोर्ट के दरवाजों पर भटकते रहेंगे। आरएसएस पर कमेंट करना rahul gandhi को पड़ा भारी। जी हां, आरएसएस पर कमेंट करना rahul gandhi को पड़ने जा रहा है बड़ा महंगा, क्योंकि इस मुद्दे पर भी rahul gandhi कानूनी लड़ाई में बुरे तरह से फंस चुके हैं। एक दो नहीं बल्कि आरएसएस पर बयान देने की वजह से rahul gandhi पर कई केस दर्ज हैं। आप सभी अच्छे से जानते हैं rahul gandhi अक्सर आरएसएस पर सवाल खड़े करते रहते हैं। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान rahul gandhi ने आरएसएस पर जमकर विवादित बयान दिया था। उन्होंने आरएसएस को 21वीं सदी का कौरव बताया था। ये भी कहा था कि आज के कौरव खाकी हाफ पैंट पहनते हैं। इस बयान को लेकर आरएसएस के कार्यकर्ता कमल भदौरिया ने Rahul Gandhi के खिलाफ हरिद्वार जुडिशियल मजिस्ट्रेट शिव सिंह की अदालत में मानहानि का वाद दायर किया था, जिस पर सुनवाई जारी है। तो वहीं एक बड़ा आरोप Rahul Gandhi का आरएसएस के खिलाफ, जिस पर उन्होंने कहा था कि महात्मा गांधी की हत्या के पीछे आरएसएस का हाथ है। इस बयान को लेकर वो बुरे फंस चुके हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्थानीय पदाधिकारी राजेश कुंटे ने थाना के भिवंडी इलाके में Rahul Gandhi के इस भाषण को सुनने के बाद उनके खिलाफ केस दर्ज कराया था, जिस पर सुनवाई जारी है और इस विवादित बयान से भी बचना Rahul Gandhi का मुश्किल है। अडानी पर झूठे आरोप लगाकर फंसे Rahul Gandhi. ये बात Rahul Gandhi को उतनी चुभेगी जितना वो आजकल दिन रात अडानी अडानी चिल्ला रहे हैं। पिछले कुछ महीने से मानो Rahul Gandhi के पास कोई मुद्दा ही नहीं है मोदी सरकार को घेरने का, और तभी बार-बार मोदी अडानी के रिश्ते पर सवाल खड़े कर रहे हैं। सोशल मीडिया के जरिए बार-बार अडानी पर ट्वीट कर रहे हैं, गंभीर आरोप लगा रहे हैं। पर अब जितना उन्होंने अडानी मुद्दे पर माहौल बनाने की कोशिश की, उतना उन पर अब महंगा पड़ने वाला है। खबर है कि अडानी Rahul Gandhi के आरोपों के खिलाफ बड़ा एक्शन लेने की तैयारी में है। तो वहीं असम के सीएम हेमंत विश्व शर्मा ने भी Rahul Gandhi को सबक सिखाने की पूरी तैयारी कर ली है। दरअसल Rahul Gandhi ने एक ट्वीट कर बड़ी क्रिएटिविटी दिखाकर अडानी के नाम से कुछ नेताओं का नाम जोड़ा था। पार्टी छोड़ने वाले कुछ नेताओं पर तंज कसते हुए कहा था कि अडानी मामले पर सच्चाई छिपाने के लिए रोजाना ध्यान भटकाया जा रहा है, और इसी ट्वीट में हेमंता का भी नाम जोड़ा गया, जिसको लेकर Rahul Gandhi के खिलाफ हेमंत विश्व शर्मा मानहानि का मुकदमा दर्ज करने जा रहे हैं, जिसकी जानकारी उन्होंने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दी थी। और अडानी अडानी चिल्लाना भी Rahul Gandhi को महंगा पड़ने वाला है। मोदी सरनेम मामले में जाना पड़ेगा जेल। मोदी सरनेम का मामला ये ऐसा मामला है जिसमें Rahul Gandhi की संसद सदस्यता खत्म हो गई। 2019 में कर्नाटक की रैली में सभी चोरों का सरनेम मोदी ही क्यों होता है बोलने पर सूरत की एक अदालत ने Rahul Gandhi को मानहानि का दोषी पाया और 2 साल की सजा सुना दी। हालांकि सजा के खिलाफ Rahul Gandhi कोर्ट जरूर पहुंचे, लंबी दलीलें दी, जिस पर फैसला अब कोर्ट 20 अप्रैल को सुनाएगा। बचना तो Rahul Gandhi का मुश्किल है, क्योंकि मोदी सरनेम मामले में Rahul Gandhi के खिलाफ कई जगहों पर केस दर्ज हो चुके हैं। 25 अप्रैल को तो पटना के कोर्ट में Rahul Gandhi को पेश होने का आदेश भी दे दिया गया है। नहीं पेश होंगे तो Rahul Gandhi के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर Rahul Gandhi पूरी तरह से कानूनी लड़ाई में फंस चुके हैं।
एक के बाद एक उन पर कई मुकदमे दर्ज हो चुके हैं। कोर्ट कचहरी का चक्कर ऐसा फंसा है कि एक से निकलेंगे तो दूसरे में फंसेंगे, दूसरे से निकलेंगे तो तीसरे में फंसेंगे। एक एक एफआईआर अब Rahul Gandhi को चुभ रही है और चुभना भी चाहिए, क्योंकि जब बिना सबूत के बयानबाजी करते हैं तो उसका अंजाम भी भुगतना चाहिए। और जाते जाते सबसे बड़ी बात जो Rahul Gandhi को चुभेगी, जेल जाने से Rahul Gandhi को कोई नहीं रोक पाएगा। तो आप भी कमेंट कर वो बात सीधा लिखें कि Rahul Gandhi को कौन सी बात चुभनी चाहिए। आज के शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।